मौसम चाहे कैसा भी हो, लेकिन किसी भी मौसम में सबसे बड़ी परेशानी होती है एनर्जी की कमी। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में सबसे बड़ी मुश्किल होती है खुद को दोबारा से एनर्जी दे पाना, क्योंकि अगर शरीर में एनर्जी की कमी है तो आप किसी भी काम को ठीक तरीके से नहीं कर पाएँगे और थका थका सा महसूस कर पाएँगे। दोस्तों, आजकल कई किस्म की दवाइयाँ और एनर्जी ड्रिंक आते हैं, लेकिन इनके जितने फ़ायदे बताए जाते हैं, उससे कई ज़्यादा इनके नुकसान होते हैं जो कि आपको बताए नहीं जाते। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 10 ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं जिनका सेवन करके आप अपने थकी थकी बॉडी को वापस एनर्जेटिक बना सकते हैं और एनर्जी की कमी को दूर कर सकते हैं, जिससे आप बेहतर ढंग से काम कर पाएँगे और काम के दौरान आपको थकान नहीं होगी। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले पाने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ऑल के बटन को प्रेस करें। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर आता है बादाम। जी हाँ, आपने बचपन में सुना होगा कि बादाम खाने से दिमाग तेज होता है और ये बात बिल्कुल सच भी है। इसमें मौजूद मैग्नीशियम और विटामिन बी खाने को ऊर्जा में बदल देते हैं, इसलिए थकान दूर करने के लिए और शरीर में एनर्जी का लेवल मेंटेन करने के लिए आपको बादाम जरूर खाने चाहिए। बात करते हैं दूसरी चीज़ की, जो कि है पॉपकॉर्न। दोस्तों, इनमें ज़बरदस्त कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो सेहत को बहुत सारी तरीके से फ़ायदा पहुंचाते हैं। अगर आप अपनी बॉडी में कैलोरी नहीं बढ़ाना चाहते लेकिन अपनी बॉडी में एनर्जी का लेवल मेंटेन करके रखना चाहते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा आप कारगर सिद्ध होते हैं। जी हाँ दोस्तों, मक्खन, नमक या तेल के बिना अगर इनको आप खाएंगे तो ये आपके शरीर में इंस्टेंट एनर्जी बढ़ाएंगे। बात करते हैं अगली चीज़ की, जो कि है केला। दोस्तों, केला एक ऐसा फल है जिसको सभी ऊर्जा से जुड़े फलों में सबसे अच्छा माना जाता है। ये इसमें मौजूद फाइबर, विटामिन बी सिक्स और पोटेशियम का ही कमाल है कि एक स्टडी के मुताबिक 75 किलोमीटर के साइकिल ट्रेल से पहले एक केला आपको उतनी एनर्जी देता है कि आपको किसी भी ड्रिंक की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये बात साबित करती है कि केला हमारे शरीर के लिए कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बात करते हैं अगली चीज़ की, जो कि है शक्करकंदी। जी हाँ, मीठे होने के साथ साथ शकरकंदी ऊर्जा का एक बेहतरीन सोर्स है। एक मीठे आलू में 23 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 3.8 ग्राम फाइबर, ज़रूरत का 28% मैग्नीज और ज़रूरत से ज़्यादा 438% विटामिन ए होता है। दोस्तों, इसको खाने से भी आपकी थकान जल्द दूर होती है और शरीर में एनर्जी बढ़ती है। बात करते हैं अगली चीज़ की, जो कि है कॉफ़ी। दोस्तों, कैफीन और प्रति कप सिर्फ दो कैलोरी प्रदान करने वाली इस ड्रिंक को सभी लोग पसंद करते हैं। इसको पीते ही जिस तरह से ऊर्जा मिलती है उसे शब्दों में बयान कर पाना मुश्किल है। अगर आपको कभी रात में इसका सेवन किया हो कॉफ़ी का, तो आप ये पाएंगे कि इसको पीते ही न केवल थकान बल्कि नींद भी दूर हो जाती है। तो जिन लोगों को नींद से छुट्टी पानी है और एनर्जी को भी बरकरार रखना है वो कॉफ़ी को भी पी सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मात्रा में नहीं। अगली चीज़ आती है दोस्तों अंडे।
दोस्तों, अंडे ना सिर्फ खुराक के लिए अच्छे हैं बल्कि इनसे ज़बरदस्त ऊर्जा भी मिलती है। इनमें मौजूद प्रोटीन ऊर्जा के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। साथ ही इसको खाने से ब्लड शुगर और इंसुलिन में कोई खास बढ़ोतरी नहीं होती है। इसके साथ साथ इनमें एमिनो एसिड भी होते हैं जो काफ़ी फ़ायदेमंद माने जाते हैं। अगली चीज़ आती है दोस्तों सेब। दोस्तों, एक मीडियम साइज का जो सेब होता है ना, उसमें 25 ग्राम कार्ब्स, 19 ग्राम शुगर और 4 ग्राम फाइबर होता है, जो कि शरीर के लिए बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ सेब में ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कार्बोहाइड्रेट के पाचक को आराम से होने देते हैं, जिसकी वजह से आपको एक लंबे समय तक एनर्जी मिलती है। बात करते हैं अगली चीज़ की, जो कि है ऑरेंज यानी कि संतरा। दोस्तों, विटामिन सी से भरपूर संतरे को खाकर आप अच्छी सेहत पा सकते हैं। इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जिसकी मदद से आप ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बच सकते हैं। ये एक ऐसा फल है जिससे आप खुद को और खुद की सेहत को बहुत बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि ना केवल एंटीऑक्सीडेंट बल्कि इसमें विटामिन सी भी ज़रूरी मात्रा से 106% तक ज़्यादा होता है। अब बात करते हैं इस लिस्ट में नब्बे नंबर की चीज़ की, जो कि है स्ट्रॉबेरी। दोस्तों, स्ट्रॉबेरी से आपको काफ़ी ज़्यादा एनर्जी मिलती है। इसमें 12 ग्राम कार्ब, 3 ग्राम फाइबर और 7 ग्राम शुगर होता है, जो शरीर को एनर्जी देने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। इसमें ज़रूरी मात्रा से एक सौ उनपचास प्रतिशत ज़्यादा विटामिन सी होता है, जो कि थकान को दूर करने और मोटापे को भी रोकने में काफ़ी ज़्यादा समर्थ है। अब बात करते हैं आखिरी चीज़ की, जो कि है ग्रीन टी। दोस्तों, चाय का अमूमन हर कोई शौकीन होता है। तो दोस्तों, अगर आपको भी चाय पसंद है तो आपके लिए ग्रीन टी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इसमें भी कॉफ़ी की तरह ही कैफीन पाया जाता है, जो कि शरीर में एनर्जी को इंक्रीज करता है। इससे आपकी थकान दूर होगी और आपकी एनर्जी भी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, ये थे वो 10 तरह की चीज़ें जिनका आप सेवन कर सकते हैं और थकी थकी बॉडी से छुटकारा पा सकते हैं, एनर्जी बढ़ा सकते हैं और एनर्जी को इंक्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की जानकारी आप सभी लोगों के लिए। I hope कि आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।